कोविड 19 को लेकर पूरा विश्व वैक्सीन की खोज में लगा है और यह उम्मीद की जा रही है कि अगले साल तक वैक्सीन के आने के बाद लोगों को राहत मिलेगी और जनजीवन सामान्य हो जाएगा। पर इस बीच लोग मुंह नाक नहीं छूने और सैनिटाइजर और मास्क के जीवन का हिस्सा बना चुके हैं। पर गलतियाँ होती हैं, हर एक इंसान से होती है और कोरोना से लेकर सावधानी की चूक से एलर्ट के लिए आपको कोई बताने वाला नहीं होता। पर जादूगोड़ा के बारहवीं में पढ़ने वाले एक छात्र ने एक ऐसा कोरोना कैप बनाया है जिसको पहन लेने के बाद आप बिना सैनिटाइजर हुए, बिना हाथ साफ किए कोई दूसरा व्यक्ति जब आपको छूता है, आपके मुंह कान नाक को टच करता है तो कैप में लगा सेंसर शोर करने लगेगा। यानी कैप पहना व्यक्ति आसानी से कहीं जा सकता है और कहीं कोई उसे टच करेगा तो कोरोना कैप शोर करेगा। साधारण सी दिखने वाली इस कोरोना कैप को बनाने पर खर्च महज 550 रुपये ही आता है और इसे जमशेदपुर के छात्र सैकत डे ने बनाया है। जमशेदपुर के जादूगोड़ा में बारहवीं में पढ़ने वाले छात्र सैकत डे के इस कोरोना अलर्ट कैप की चर्चा जमशेदपुर में काफ़ी हो रही है। भीड़ भाड़ वाले इलाकों में जाने वाले के लिए यह कोरोना कैप अलर्ट ऐप की तरह है जो हमेशा आपको यह बताएगा कि बिना सैनिटाइज हुए या बिना हाथ धोए किसने आपको टच किया या आपके शरीर को, आपके चेहरे को, आपके मुंह को किसने टच किया है। टोपी में लगे सेंसर इसको डिटेक्ट कर लेता है और टोपी पहले इंसान को यह पहले बता देता है कि आपको टच करने वालों ने सैनिटाइज खुद को किया है, नहीं किया है, हाथ धोया है, नहीं धोया है, बजर बजने लगेगा। कोरोना काल में इस टोपी से आप कोरोना से बच सकते हैं।
अपना नाम बताओ ना।
मेरा नाम सैकत दे है।
सैकत किस क्लास में पढ़ते हो?
मैं क्लास ट्वेल्थ में हूँ।
ये क्या बनाया है ये बताओ।
ये, ये मैंने ऑटोमेटिक अलर्ट कैप बनाया है। इस कोरोना के कोरोना महामारी के समय पे मैंने जब सोचा कि अगर हर कोई व्यक्ति जैसे अपने नाक आइज़ मुंह को टच करता है तो अपने आप सेंस कर मतलब अप, वो कोरोना संक्रमित हो जाता है। तो मैंने ये सोच के क्यों ना ऐसा कुछ मशीन बनाया जाए जिसमें अगर कोई अपने नोज़ आइज़ को टच करे तो ऑटोमेटिकली वो सेंस करके बज़र बजा के उसको इंडिकेट कर देगा, मतलब एक इंडिकेट इंडिकेट अलार्म बजा देगा। तो उसी को सोच के मैंने आर्डिनो यूनो का यूज़ किया है। आर्डिनो यूनो के साथ मैंने अल्ट्रासोनिक सेंसर और एक 3.5 वोल्ट बज़र का यूज़ किया है, जिससे अगर हम लोग टच करेंगे तो ये अल्ट्रासोनिक सेंसर है ये ये ऑटो कमांड भेजेगा आर्डिनो यूनो के। आर्डिनो यूनो के बाद कमांड भेजने के बाद ये पावर जब लेगा वो बैटरी से 9 वोल्ट डीसी बैटरी है, जिससे पावर लेगा तो उसके बाद ये चल जाएगा और बज़र पे कमांड देगा और बज़र ऑब्स्टेकल मतलब हमारे हाथ को इंडिकेट करके वो बज बस कर देगा, मतलब अलर्ट कर देगा आदमी को, ताकि वो नोज़ आइज़ को टच ना करे।
कोरोना काल में क्या ये तुम्हारी पहली उपलब्धि है?
हाँ, ये कोरोना काल में मेरी पहली उपलब्धि है।
कुछ बताओ, एक बार हमको करके दिखाओ कैसे बजता है ये पहन के।
जैसे मैंने पावर ऑन किया, उसके बाद मैं टच कर रहा हूँ तो ये ऑटोमेटिकली सेंस कर।
सैकत डे के परिजन सैकत की इस उपलब्धि पर खुश हैं कि कोरोना काल के लॉकडाउन के दौरान सैकत ने इतनी बड़ी उपलब्धि हासिल की है। खुलासा के लिए जमशेदपुर से अनूप सिन्हा की ये रिपोर्ट।